राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आप सभी को गणेश चतुर्थी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो दिन की शुरुआत हुई स्कूल से, क्योंकि बच्चों का ना अभी बेटी का स्कूल एग्ज़ाम ख़त्म हुआ, लेकिन बेटा का एग्ज़ाम अभी भी चालू है। तो सबसे पहले स्कूल के लिए तैयारी कर दिया है, वो स्कूल चले गए और उसके बाद हमने शुरू किया है गणपति भगवान की तैयारी। तो मम्मी ने आज जो है थोड़ा सा उनको लड्डू की भोग लगता है और हर साल मैं कोशिश करती हूँ कि घर में कुछ ना कुछ मीठा बनाऊँ और भगवान को भोग चढ़ाऊँ। तो देखिए इस बार मम्मी है तो हर बार क्या होता है ना, त्यौहार मैं अकेले ही मना रही हूँ। जब से यहाँ आई हूँ देहरादून में कोई और है नहीं, तो सारे त्यौहार लगभग घर से इतना दूर अकेले ही मना रही हूँ। लेकिन अपने तीज त्यौहार को कभी छोड़ना नहीं चाहिए, तो कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए कि अकेले हूँ तो नहीं मनाना है, ऐसा कभी नहीं करनी चाहिए। तो देखिए अभी तो मम्मी आई है तो थोड़ा अच्छा लगता है। देखो एक से वाला दो, दो से वाला चार, तो कोई आते हैं तो त्योहारों के टाइम पे एटलीस्ट हमें बहुत अच्छा लगता है। तो अभी मम्मी ने चार पाँच थोड़ा सा लड्डू बना लिया था और भगवान गणेश जी को घर के बने हुए कुछ ना कुछ मिठाई मैं सुबह पहले दिन तो चढ़ाती हूँ, बाकी दिन भले ही मैं मार्केट से ला जाऊँ, पहले दिन घर से ही बनाती हूँ। तो इसी में क्या हो जाता है ना, बूंदी भी बन जाते हैं, जैसे सूखा बूंदी होता है ना, सूखा बूंदी भी बना लिया और थोड़ा सा लड्डू भी हमने बना लिया है। जब तक मम्मी ये सब कर रही थी तब तक देखो कैसा हो रहा है यहाँ पे हाल। तो इसमें एक पेपर मिलता है, अमेज़ोन में आप लोगों को मिल जाएगा। इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं है, इसीलिए मैं लिंक शेयर नहीं कर रही हूँ, लेकिन हाँ मेरा काम चल जा रहा है। जो एकदम से बेकार दिख रहा था, यहाँ सलमाई का पूरा निकल गया था और ये हुआ था ट्रांसफ़र के टाइम पे, बहुत सारे चीज़ें ख़राब हुई थी। तो ये लगाने के बाद देखो एकदम से नया दिख रहा है और ख़राब नहीं दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे मुझे कुछ चेंजेस करनी है मंदिर में। और लाडो बासु और छोटे से लड्डू गोपाल जी राधा रानी को मैंने चारों को यहीं पे बैठाऊंगी, यहीं पे उनका भोग लगेगा, यहीं पे वो सोएंगे। तो लाडो बासु तो पहले से ही यहाँ पे बैठते थे और आज जो है ना गोपाल को और राधा रानी को भी मैं यहीं बैठाऊंगी। इससे क्या होता है कि मैं जो ये कोना है ना मंदिर का, इस कोने में स्थापित करूँगी भगवान गणेश जी को। देखिए मेरा घर बहुत ज़्यादा बड़ा तो है नहीं और इसीलिए मुझे इस तरह से व्यवस्था करना पड़ता है ताकि गणेश जी को जो स्थापित मैं करूँगी उनमें उनको बिल्कुल हिलाया ना जाए, क्योंकि गणेश जी की एक बार स्थापना हो गया तो जब तक उनकी विसर्जन नहीं होता है उनको बार बार हिलाते नहीं है कभी भी। और इस बार देखो कितनी प्यारी सी छोटी सी मैं एक गणपति जी की मूर्ति लेके आई हूँ, बहुत प्यारा सा है और प्योर मिट्टी का है तो बहुत जल्दी विसर्जन भी हो जाता है। लास्ट टाइम मैंने पीओपी का लेके आई थी, पीओपी का विसर्जन में बहुत दिक्कत होता है और इको फ्रेंडली भी नहीं होती है। नहीं पता था मुझे, यहाँ पे आके मुझे मिट्टी बोल के ही दिए थे, तो कोई नहीं, कोई बात नहीं, इस बार मैंने बिल्कुल पता करके फिर लेके आई।
गणेश जी की कैसे पूजा किया ये मैं अलग से आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर रही हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। पूजा विधि मैं आप सभी लोगों के साथ ऑलरेडी शेयर करके रखा है। तो गणेश जी को लड्डू के भोग, बूंदी के भोग, थोड़ा सा जल वगैरह चढ़ा दिया। और ये जो मैंने आप लोग पूछ रहे थे ना कि कितने दिन के लिए मैं गणेश जी की स्थापना करती हूँ, तो मैं तीन दिन के लिए करती हूँ। मतलब तीसरे दिन, देखो एक दिन का जो होता है ना वो डेढ़ दिन का होता है बेसिकली। मतलब पहले दिन आपने स्थापना किया और दूसरे दिन आपको विसर्जन करना होता है। तीन दिन का जो गणपति होता है वो तीसरे दिन ही विसर्जन होता है। पाँच दिन का गणपति में पाँचवें दिन विसर्जन होता है, ठीक है। तो तीन दिन के लिए मैं गणेश जी को स्थापना किया है। अखंड दीप का स्थापना मैं ज़रूर करती हूँ, ठीक है। अब इस बार जो है ना मैंने कलश स्थापना नहीं किया, लेकिन आप लोगों को मैं पूरी विधि विधान से गणपति भगवान का पूजा विधि बताया था, जिसमें कलश कलश स्थापना से लेकर हर चीज़ मैंने आपको बताया हुआ है। अगर आपके घर में सुंदर सी जगह है, आपने बहुत अच्छे से मंडप सजा के जगह है, तो आप कलश स्थापना करके अच्छे से पूजा करें। तो अब जो है ना ये क्लिप है शाम का। शाम को गोपाल को तो भोग लगता ही है, तो गोपाल जी राधा रानी को भोग के साथ साथ गणपति भगवान को भी दूध का ही भोग मैंने लगाया था। घर पे गणपति भगवान जब भी भी बैठाएंगे, गोपाल को जैसे हम भोग लगाते हैं, गोपाल जी को कैसे भोग लगाते हैं, हम दिन में बहुत बार भोग लगाते हैं ना, इसी तरह से गणपति भगवान को भी भोग लगती है। तो शाम को जो नॉर्मल हम धूप दीप करते हैं वो धूप दीप करेंगे, अखंड दिया तो जल ही रहा है और साथ में जो भोग लगा है वो हम निकाल के लेके आ जाएंगे थोड़ी देर बाद। अब आपको दिखाती हूँ किचन का हालत। जिस दिन त्यौहार रहता है उस दिन काम बहुत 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 ज़्यादा हो जाता है। आप सभी लोगों को भी पता है कि थोड़ा बहुत जैसे तेल भी ज़्यादा उड़ता है, मैदा भी कुछ बना, आटे का कुछ बना तो आटे का हाथ लगता है, बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है। आप लोग किसी ने कमेंट किया था कि आपका किचन ऐसे ही रहता है, साफ कुछ बनाती भी हो कि नहीं, तो देखिए कैसी हालत होता है किचन का। आप लोगों को आज दिखा रही हूँ, सही में किचन का हालत अक्सर ऐसा हो जाता है, लेकिन इसको ठीक करना पड़ता है। ये एक आदत की बात होती है जहाँ पे आप हमेशा ही कोई चीज़ देखो, कोई चीज़ आपने एक बार ठीक कर लिया और वो हमेशा सही वैसे ही रहेगा, ऐसा कभी होता ही नहीं है, किसी के साथ भी नहीं होता है, मेरे साथ भी नहीं होती है। लेकिन मैं उसको सोने से पहले कोशिश करती हूँ कि बिल्कुल साफ़ सफाई करके। तो ये जो है ना किचन में बहुत सारा प्लास्टिक्स भी जमा हुए थे, बहुत सारा रैपर्स, थैली वगैरह जमा होते, वो सारी चीज़ें मैं यहाँ से निकालूंगी, अपनी अपनी जगह पे रखूँगी। और कुछ चीज़ें हैं जो मैंने अपने हाथों से बनाया है, जब इसको साफ़ करती हूँ तो एक बार मैं देख ही लेती हूँ, काफ़ी अच्छा लगता है। जैसे अभी तो त्यौहार का टाइम है, चलो अभी तो बिल्कुल समय नहीं मिलता है, लेकिन कभी भी फुर्सत के टाइम पे कुछ ना कुछ बनाती हूँ, इससे मेरा समय भी चला जाता है और कुछ ना कुछ बनता है तो देख के भी बाद में बहुत अच्छा लगता है। ये सारे जो रैक्स है ये मैंने अमेज़ोन से लिया है और अमेज़ोन में आपको इस तरह का रैक्स बहुत मिल जाएगा। आप अपनी जगह के हिसाब से कोई भी डिज़ाइन ले सकते हैं, काफ़ी काम की चीज़ है। इतनी सी जगह में काफ़ी सारी चीज़ें आपको ऑर्गेनाइज भी रहती है और एक साथ सारी चीज़ें आपको मिल भी जाता है।
धीरे धीरे करके किचन का काम शुरू किया। सच बताऊं तो शुरू में जब मैंने किचन का हालत देखा ना, आप लोगों ने देखा ना, तो ऐसा लग रहा था कि भगवान आज तो इसको साफ़ करना एकदम नामुमकिन जैसा दिख रहा है। लेकिन हाँ, कोई भी चीज़ नामुमकिन तो होता नहीं है। जैसे हमें थोड़ी सी साहस लेके ना चीज़ों को शुरू करना होता है। जैसे हम शुरू करते हैं तो अपने आप चीज़ें धीरे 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 होती रहती है। अभी साथ साथ में बच्चों का एग्ज़ाम भी चल रहा है तो बच्चे इधर पढ़ाई कर रहे हैं और मैं अपना जो है ना अपना काम में लगी हूँ, थोड़ा बहुत किचन वगैरह साफ़ कर देती हूँ। इसके बाद देखिए हमें अखंड दीपक जलाया है, तो अखंड दीपक का भी ध्यान हमें ज़रूर रखनी चाहिए। सोने से पहले या रात को, जैसे भी आपका सही टाइम लगे आपको, एक बार अखंड दीपक में पूरा भर के तेल डाल दीजिए। एकदम भरना नहीं, थोड़ा सा कम डालना, क्योंकि एकदम भरने से क्या होता है तेल गर्म होता है और बाहर आने के चांसेस रहते हैं। तो अखंड दीपक का बिल्कुल ख्याल रखना, अखंड दीपक हमारे लापरवाही की वजह से बुझना नहीं चाहिए। बाकी देखो कुछ होता है तो कोई बात नहीं, लेकिन अपना लापरवाही नहीं होनी चाहिए। तो देखो यहाँ पे गोपाल जी का भी ड्रेस वगैरह चेंज कर दिया मैंने, लाडो वासु और छोटे छोटे हमारे प्यारे प्यारे गोपाल जी सब सो गए। तो इनको टाइम पे सुलाना भी एक आवश्यक काम में ही आता है, तो इनको मैंने टाइम पे सुला दूंगी सबसे पहले। और आप लोग पूछते हो ना कि कैसे सुलाते हो, तो कुछ नहीं ज़्यादा, थोड़ा सा थप्पे मार के सुला देती हूँ, किसी दिन थोड़ा सा इत्र लगा देती हूँ, लेकिन रोज़ नहीं हो पाता है, जिस दिन जैसा होता है। मंदिर का काम ख़त्म करके फिर मैं आ गई किचन में, और किचन में आके जो गैस स्टोव आज बहुत गंदा हुआ था, क्योंकि इसमें काफ़ी सारे तेल दूध बहुत सारे चीज़ें बनती थी, बनती रहती है, तो कुछ ना कुछ गिरता भी रहता है। तो अब जो है ना गैस को और गैस के नीचे पूरा साफ़ करके ही मैं सोऊंगी। और गोपाल जी का जो दूध है जो मैंने निकाल के रखा है वो गर्म करके बच्चों को दे देती हूँ। रात को बच्चे थोड़ा सा वही प्रसाद है, भोग प्रसाद जो भी है वो खा के पी के सो जाते हैं। और भगवान जी के सारे बर्तन भी मैंने धो के रख दिया, क्योंकि अभी त्यौहार पे त्यौहार है तो बर्तन काफ़ी लगता रहता है, कोई ना कोई बर्तन मैं लगाती रहती हूँ भोग। और यहाँ पे जो भी सामान था सारे चीज़ें मैं धो लूँगी, और दो बॉटल मैं यहाँ पे हमेशा रखती हूँ। और जब भी ठंडे का टाइम होता है तो थोड़ा सा गर्म पानी करके रखती हूँ, नहीं तो नॉर्मल पानी तो कम से कम भर के ही रखती हूँ। तो ये सारे दो काम मैं जो ना रात को ही करके सोती हूँ। बच्चों का स्कूल का बॉटल भी मैं इसी टाइम पे ही भर के रख देती हूँ। तो देखिए किचन कैसा दिख रहा था, और अभी थोड़ा सा साफ़ ही दिख रहा है, है ना। तो इसी तरह से ना रोज़ ही मैं साफ़ सफाई करके ही सोती हूँ, चाहे वो त्यौहार का दिन हो, कितने भी काम हो, कुछ भी हो जाए। और इसके बाद देखिए आज आज त्यौहार था तो आज थोड़ा सा गैस का पूजन भी मैंने कर लिया। धूप नहीं, धूप दीप करते हैं, मैंने दीप जलाने का दीप नहीं जलाया, मंदिर में ऑलरेडी दीप जल रहा है तो मैंने अलग से नहीं जलाया दीप, लेकिन थोड़ा सा स्वास्तिक बना लिया, थोड़ा सा धूप दिखा दिया, इतना मैं कर लेती हूँ। आप लोगों को पूरा विधि विधान मैंने दिखा के रखा है, लेकिन ये भी मैं हमेशा कहती हूँ कि जितना आपसे हो पाए, जितना आपसे बन पाए उतना ही करें। बहुत ज़्यादा देखा देखी, बहुत ज़्यादा नियम मत लीजिए, जितना आप कर पाएंगे। एक धूप जलाना ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, क्योंकि आज त्यौहार का दिन था, गैस चूल्हा में ही सारा भोग बना है, तो हमारा कुछ फ़र्ज़ भी बनता है। इसीलिए मैंने यहाँ पे थोड़ी सी छोटी सी एक पूजा कर लिया है, बहुत ज़्यादा बड़ा कुछ नहीं किया।
और किचन भी एकदम साफ़ सफाई हो गई। इसके बाद क्या करेंगे, गैस के सामने मैं कभी भी धूप या दीप नहीं रखती हूँ। दो तीन मिनट यहाँ पे रखूँगी, खड़ी रहूँगी, वहीं पे खड़ी रहूँगी ताकि कोई भी ऐसा काम, ऐसा मतलब गलत चीज़ें ना हो जाए। और उसके बाद उस धूप को या दीप जलाती हूँ, जिस दिन थोड़ा सा काम कम रहेगा दीप जलाती हूँ तो उस दिन दीप को मैं आ, मंदिर में रख देती हूँ। तो धूप भी मैंने यहीं पे रख दी। मंदिर का लाइट आज जो है ना चालू रहेगा, क्योंकि गणपति भगवान जो है ना स्थापित हुए हैं, तो कभी भी आपको अंधेरा नहीं करनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना चाहिए। इसीलिए गोपाल जी को मैंने अलग से सुलाने का व्यवस्था भी कर दिया। तो आज का ये छोटा सा व्लॉग में अगर आप लोगों को कुछ भी अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए सभी दोस्तों को राधे राधे। तीज त्यौहार रिलेटेड और भी वीडियोस देखने के लिए वीडियो के साथ जुड़े जरूर रहना।